हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को मेरा चैनल में। सो, दोस्तों फाइनली आज मैं आप सभी के लिए FX Impact Mark three लेकर आया हूँ। आप सबका डिमांड है ये। जैसे ही मेरा चैनल टेन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हुआ था, मैंने आप सभी को पूछा गया था कौन सा air rifle का रिव्यू लाना है मुझे। सो, आप सबने मुझे दरख्वास्त किया कि FX Impact M three का रिव्यू लाने को। सो, मैं फाइनली ये लेकर आया हूँ आप सभी के लिए। आज हम इसका शूटिंग रिव्यू नहीं करेंगे, मैं जल्द ही शूटिंग रिव्यू लाऊंगा अलग अलग डिस्टेंस पे। आज हम इसका स्पेसिफिकेशन जानेंगे, इसका लुक्स देखेंगे किस तरह दिखता है। ये बहुत ही खूबसूरत air rifle है। मैंने भी चलाया नहीं इसे, तो मैं जो स्पेसिफिकेशन है ना सिर्फ वो बताऊंगा। इसको इससे बारीकी से मैंने अभी तक ऑब्जर्व नहीं किया है, तो मैं ज़्यादा इसका डीपली में जा नहीं पाऊंगा। हम स्लाइटली इसका जो रिव्यू करेंगे। चलिए देखिए पहले। यह है FX Impact Mark three, बहुत ही खूबसूरत air rifle है दोस्तों। ये बाइपोड देख सकते हैं, विद बाइपोड ये काफ़ी अच्छा दिखता है, काफ़ी सुंदर दिखता है। और मैंने माउंट किया है इसमें स्कोप डिस्कवरी का H S model four sixteen by forty four. ये फर्स्ट फोकल प्लान है, साइड फोकस्ड, बहुत अच्छा स्कोप है। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत। दोस्तों ये point one seven seven calibre air rifle है। दोस्तों इसका बैरल 600 एम एम बैरल है। इसमें अलग अलग लेंथ का बैरल आता है, 500 एम एम आता है और 600, और स्नाइपर वर्जन में 700 एंड 800 एम एम बैरल आता है। और कैलिबर इसका अलग अलग कैलिबर में आता है, one seven seven, four two two, four two five, point three zero, four three five. लेकिन इंडिया में आपको फोन वन सेवन सेवन ही आपको मिलेगा। अगर आपका पास लाइसेंस है तो आप फोन टू टू, फोन टू फाइव भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन लाइसेंस नहीं है तो आपको फ़ोन वन सेवन सेवन में ही यूज़ करना होगा। ये जो फिलहाल अभी दिख रहा है ये फोन वन सेवन सेवन calibre एक air rifle है। यह है ट्रिगर, बहुत ही खूबसूरत ट्रिगर है, काफ़ी लाइट ट्रिगर है, डुअल स्टेज एडजस्टेबल, आप जैसे चाहे एडजस्ट कर सकते हैं इससे। और ये सेफ्टी, ये आप देख सकते हैं, ये अभी फायर मोड में है और ये सेफ मोड में है, देखिए। और इसमें ये है carbon fibre five eighty C C bottle, आप देख सकते हैं। ये जो मोनोमीटर है ना, ये प्रेशर गेज है, इसका जो प्रेशर, इस बोतल का प्रेशर, एयर प्रेशर को इंडिकेट करता है, दिखाया जाता है इसमें। और इसमें आप अभी देख सकते हैं, इसमें 210 बार, लगभग 210 बार पे है। और ये है वेल्व एडजस्टर, ये जो आप दिख रहे हैं ना, ये वेल्व एडजस्टर है, इससे आप पावर भी एनहेंस कर सकते हैं। देखिए हैंड ग्रिप, काफ़ी अच्छा हैंड ग्रिप दिया हुआ है, देखिए।
और इसमें प्लानम, पावर प्लानम 72 सीसी का पावर प्लानम है ये। आप मार्क वन में देख सकते हैं इसमें पावर प्लेनम नहीं था, और मार्क टू में भी आप देख सकते हैं इसमें पावर प्लेनम था, लेकिन काफ़ी छोटा पावर प्लेनम था एज़ कंपेयर टू this. उसमें 54 सीसी का पावर प्लेनम था, इसमें अभी 72 सीसी का पावर प्लेनम है। और ये जो आप मोनोमीटर दिख रहे हैं ना, ये ये जो ये प्रेशर गेज दिख रहा है ये वाला, ये फर्स्ट और सेकंड रैक का मोनोमीटर है, प्रेशर गेज है, जो सेकंड रेगुलेटर का प्रेशर को ये दिखाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैगजीन, आप मैगजीन डाल सकते हैं इस तरह। देखिए ये मैगजीन लॉक, इसमें ये point one seven seven calibre magazine है, air rifle है। इसमें आपको thirty eight shots rotary magazine मिलता है, थर्टी एट शॉट्स काफ़ी ज़्यादा है। आप देख सकते हैं बाकी air rifle में बहुत कम मैगजीन दस बारह राउंड का होता है, इसमें थर्टी एट्स का आपको मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छा बात है। और इसमें ये इसका rubber butt fat, recoil rubber butt fat, बहुत ही अच्छा रिकॉल रबर बट फैट है। इसमें आप इसे जैसे चाहे एडजस्ट कर सकते हैं इससे, देखिए इस, इससे आप इसको लूज़ करेंगे, फिर इसको आपको ऊपर नीचे कर सकते हैं जैसे चाहे, आपको जिस तरह कंफर्टेबल होता है। और ये चिक चिक रेस्ट दिया हुआ है, चिक फीस, जो कि बहुत अच्छा है। और इसमें आप देख सकते हैं ये है रेल, ट्वेंटी एम एम रेल है ये। एपेक्स, कोई भी एपेक्स air rifle में आपको ट्वेंटी एम एम का ही रेल मिलता है। आपको, आपके पास कोई एपेक्स air rifle है, आपको उसके लिए इसको बाय करना है तो आपको हमेशा ध्यान देना कि जो माउंट है ना उसको ट्वेंटी एम एम वेरिएंट में ही आपको बाय करना है। ये आप देख सकते हैं ये माइक्रो पावर एडजस्टर है और ये माइक्रो पावर एडजस्टर। ये इस air rifle में दो रेगुलेटर है, जैसे मैंने पहले बताया कि ये वाला जो है सेकंड रेगुलेटर का प्रेशर को ये दिखाया जाता है और ये फर्स्ट रेगुलेटर का जो प्रेशर है ना उसको दिखाया जाता है। फ़िलहाल ये मेरा फर्स्ट रेगुलेटर 150 बार पे सेट है और सेकंड रेगुलेटर 110 बार पे सेट है। दोस्तों इस air rifle का ओवरऑल लेंथ है यहाँ से लेकर वहाँ तक 38 इंचेस है और इसका वजन है 3.2 केजी, जो कि बहुत ज़्यादा भी नहीं है, कम भी नहीं है, मीडियम है, अच्छा लगता है मुझे। और दोस्तों ये air rifle thousand feet per second तक शॉट करता है, इसका वेलोसिटी थाउजेंड एफ पी एस तक शॉट कर पाता है। इसे 250 बार तक फील कर, एयर फील करने के बाद ये करीब आपको 200 शॉट्स आपको मिलेंगे, 200 शॉट्स काउंट मिलेंगे आपको एक अच्छा खासा पावर के साथ में पॉइंट वन सेवन सेवन calibre में, जो कि बहुत बहुत अच्छा बात है।
दोस्तों इस air rifle का प्राइस है two lakh thirty five thousand. ये air rifle आप बिल्कुल हमसे बाय कर सकते हैं और आप एयर आर्म इंडिया स्टोर से बाय कर सकते हैं। देखिए मैं आपको ये स्क्रीन पे आप देख सकते हैं और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। एयर आर्म स्टोर इंडिया बिल्कुल जेन्युइन सीट है, आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। All all over India delivery होगा, कहीं पे भी इंडिया के कहीं कोने पे भी डिलीवरी होगा, या फिर आप हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट करके भी ले सकते हैं ये air rifle. और दोस्तों मैं जल्द ही इसका शूटिंग रिव्यू लाऊंगा, अलग अलग डिस्टेंस पे हम शॉट करके देखेंगे। मैं खासकर मैं लॉन्ग रेंज के लिए मैंने इसमें six six hundred M M barrel मंगवाया है। आ, ये आप देख सकते हैं। आ, आपको शॉर्ट रेंज के लिए फाइव हंड्रेड एम एम काफ़ी था, लेकिन आ, मुझे लॉन्ग रेंज का आदत है तो इसीलिए मैंने six hundred M M barrel मंगाया है। अब मुझे लग रहा था कि मैं seven hundred eight hundred M M barrel मंगाऊँ, लेकिन काफ़ी लंबा हो जाएगा, देखने में काफ़ी लंबा दिखेगा, इसीलिए मैं मैंने सिक्स हंड्रेड का ही मंगाया है। मैं जल्द ही इसका शूटिंग रिव्यू लाऊंगा। तब तक के लिए इस तरह बने रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों का साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.